जय श्री कृष्णा। आप सभी का दिन शुभ और मंगलमय हो। आज का अध्याय प्रारंभ करने से पहले आप सभी सुनेंगे बाबा बालकनाथ की कथा। हिमाचल प्रदेश में बहुत सारे धर्म स्थल प्रतिष्ठित हैं, जिनमें बाबा बालकनाथ धाम दियोट सिद्ध उत्तरी भारत में एक दिव्य सिद्ध पीठ है। और ये जो पीठ है ये हमीरपुर से 45 किलोमीटर दूर दियोट सिद्ध नामक सुरम्य पहाड़ी पर है। हमारे देश में बहुत सारे देवी देवताओं के अलावा नौ नाथ और चौरासी सिद्ध भी हुए हैं, जो सहस्त्रों वर्षों तक जीवित रहते हैं और ऐसी मान्यता है कि आज भी वे अपने सूक्ष्म रूप से लोक में विचरण करते हैं। भागवत पुराण के छठे स्कंद के सातवें अध्याय में वर्णन मिलता है कि देवराज इंद्र की सेवा में जहां देवगण और अन्य सहायक गण थे, वहीं सिद्ध भी शामिल थे। नाथों में गुरु गोरखनाथ जी का नाम आता है। इसी तरह चौरासी सिद्धों में बाबा बालकनाथ जी का भी नाम आता है। और बाबा के बारे में ऐसी मान्यता है कि इनका जन्म युगों युगों में होता रहा है। प्राचीन मान्यता के अनुसार बाबा बालकनाथ जी को भगवान शिव का ही अंशावतार माना जाता है। श्रद्धालुओं में ऐसी धारणा है कि बाबा बालकनाथ जी मात्र तीन वर्ष की आयु में ही अपना घर छोड़कर चार धाम की यात्रा करते करते शाहतलाई, जो कि जिला बिलासपुर जगह में है, वहां पहुंच गए थे। शाहतलाई में ही रहने वाली माई रत्नो नामक महिला ने, जिनकी कोई संतान नहीं थी, इन्हें अपना धर्मपुत्र बना लिया। फिर बाबा जी ने बारह वर्ष तक माई रत्नों की गौएं चराई और एक दिन किसी बात से नाराज होकर माई रत्नों ने इन्हें ताना मारा कि बारह वर्षों तक मैंने तुम्हें गाय का दूध पिलाया है, गाय की लस्सी तुमने पी है और मैं तुम्हारे लिए नरम नरम रोटियां सेक कर खिलाती हूँ। तो इसी बात से ताना मारने पर बाबा जी ने अपने चमत्कार से उन बारह वर्षों में जो उन्होंने माई रत्नों के यहाँ बिताए थे, उन बारह वर्षों की सारी लस्सी और जितनी रोटियां उन्होंने खाई थी वो सब एक ही पल में लौटा दी। और इस घटना की जब आसपास के क्षेत्र में चर्चा हुई तो ऋषि मुनि और अन्य लोग बाबा जी की इस चमत्कारी शक्ति से बड़े प्रभावित हुए। और फिर जब गुरु गोरखनाथ जी को ये ज्ञात हुआ कि एक बालक बड़ा ही चमत्कारी शक्ति वाला है, तो उन्होंने बाबा बालकनाथ जी को अपना चेला बनाना चाहा। परंतु ऐसा कहा जाता है कि बाबा जी ने मना कर दिया और जब उन्होंने मना किया तो इनके इनकार करने पर गुरु गोरखनाथ जी बड़े क्रोधित हुए। जब गोरखनाथ जी ने उन्हें जबरदस्ती अपना चेला बनाना चाहा तो बाबा जी शाह तलाई से उडारी मारकर धौलगिरी पर्वत पर पहुंच गए, जहां आजकल बाबा जी की पवित्र सुंदर गुफा है। मंदिर के मुख्य द्वार से प्रवेश करते ही अखंड धूना सबको आकर्षित करता है। ये धूना बाबा बालकनाथ जी का तेज स्थल होने के कारण भक्तों की असीम श्रद्धा का केंद्र माना जाता है। और धूने के पास में ही बाबा जी का पुरातन चिमटा है, जिसे वो हमेशा अपने पास रखा करते थे।
बाबा जी की गुफा के सामने ही एक बहुत सुंदर गैलरी बनाई गई है, जहां से महिलाएं बाबा जी की सुंदर गुफा में प्रतिष्ठित मूर्ति के दर्शन करती हैं। सेवक जन बाबा जी की गुफा पर रोट का प्रसाद चढ़ाते हैं। ऐसा कहा जाता है कि जब बाबा जी गुफा में आलोप हुए तो वहां पर एक दियोट यानी दीपक जलता रहता था, जिसकी रोशनी रात में बहुत दूर दूर तक जाती थी। इसलिए लोग बाबा जी को दियोट सिद्ध के नाम से भी जानते हैं। ऐसी मान्यता है कि बाबा जी का जन्म हर युग में होता रहा है। तो बाबा जी का जो पहला जन्म था, अब उसकी भी कथा सुनिए। स्कंद पुराण के अनुसार बाबा जी का प्रथम अवतार भगवान शिव और देवी पार्वती के पुत्र स्कंद या फिर कार्तिकेय जी के रूप में भी माना जाता है, क्योंकि कार्तिकेय जी ब्रह्मचारी थे और बाबा जी भी ब्रह्मचारी हैं। कार्तिकेय जी का वाहन भी मोर था और बाबा जी का वाहन भी मोर है। और दूसरे अवतार में बाबा जी का जो जन्म है वो कौल के रूप में हुआ था। इस जन्म में भी उन्होंने भगवान शिव की आराधना की। बाबा जी के दूसरे जन्म के बारे में प्राप्त तथ्यों के अनुसार द्वापर युग में बाबा जी के इष्ट भगवान शिव ही थे। द्वापर युग में बाबा बालकनाथ महाकौल के मन में बचपन से ही इच्छा थी कि कैलाश पर्वत पर जाकर वे भगवान शंकर के साक्षात दर्शन करें। इसी इच्छा को लेकर महाकौल कैलाश पर्वत की ओर चल पड़े। मानसरोवर के रास्ते पर उन्हें एक बूढ़ी माई मिली, जिनका नाम धर्मो था। उन बूढ़ी माई ने महाकौल बाल योगी से पूछा कि बेटा तुम कहाँ जा रहे हो? तो उन्होंने बताया कि अम्मा, मैं तीन जन्मों से भगवान शंकर की आराधना कर रहा हूँ। अब मैं उन्हीं के दर्शनों की इच्छा को लेकर कैलाश पर्वत पर जा रहा हूँ। तो उन बूढ़ी माई ने महाकौल से कहा कि बेटा ये कोई आसान काम तो है नहीं, भोलेनाथ तुम्हें इतनी आसानी से तो दर्शन देंगे नहीं, इसके लिए तुम्हें कोई उपाय सोचना होगा। तब उन बूढ़ी माई ने कहा कि तुम कैलाश पर्वत के नीचे मानसरोवर के तट पर अपनी तपस्या में लीन हो जाना। वहां देवी पार्वती कुछ विशेष अवसरों पर स्नान करने आती हैं। उस समय तुम अपनी इच्छा माता पार्वती के चरणों में गिरकर उनसे व्यक्त करना। धर्ममाई की बताई इस योजना के अनुसार महाकौल मानसरोवर झील पर तपस्या करने बैठ गए। जब माता पार्वती वहां स्नान करने के लिए आई तो उन्होंने माता के वस्त्र उठा लिए। जब माँ पार्वती अपने वस्त्र ढूंढने लगी तो महाकौल ने उन्हें अपना परिचय दिया और भगवान शंकर के दर्शन करने की इच्छा उनसे व्यक्त की। माता पार्वती ने देखा कि ये तो वृद्ध हैं। तब उन्होंने महाकौल को बालक रूप में बनकर आने के लिए कहा। तब महाकौल ने माता पार्वती के वस्त्र लौटाकर माता के चरण स्पर्श किए और फिर माता पार्वती उन्हें योग बल से अपने साथ कैलाश पर्वत पर ले गई। लेकिन उस समय भगवान शंकर ध्यानमग्न थे। महाकौल ने वहीं भगवान की स्तुति की। भगवान के नेत्र खुलने पर भगवान शंकर बाल योगी महाकौल को देखकर बड़े प्रसन्न हुए और उन्होंने उन बालक को वरदान दिया कि हे बाल योगी, कलयुग में तुम अपनी परम सिद्धि से भक्तों के परम आराध्य बनोगे और तुम जिस बाल्यावस्था में यहाँ उपस्थित हुए हो सदा ऐसी ही बाल्यावस्था और बाल छवि में बने रहोगे और आयु वृद्धि का तुम पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा।
तो इस तरह से भगवान शिव के वरदान अनुसार बाबा हमेशा एक बालक के रूप में रहते थे और इसी तरह से स्कंद भगवान भी हमेशा बाल रूप में ही रहते हैं, इसीलिए बाबा को स्कंद भगवान का ही एक रूप भी माना जाता है। तो ये तो थी बाबा बालकनाथ जी की कथा। आप में से कितने भक्त के यहाँ पर बाबा बालकनाथ जी की पूजा की जाती है, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अब आप सुनिए आज का अध्याय। आज की कथा में भगवान वराह और भगवती वसुंधरा का प्रसंग चल रहा है। उन दोनों के बीच में जो वार्तालाप हो रहा है उसमें भगवान वराह कहते हैं, वसुंधरे, अब पितरों से संबंध में एक प्रसंग कहता हूँ, उसे ध्यानपूर्वक सुनो। मथुरापुरी में पहले एक धार्मिक और शूरवीर राजा थे जिनका नाम था चंद्रसेन। उनकी 200 रानियां थीं, जिनमें चंद्रप्रभा सबसे गुणवती थी। उसकी 100 दासियां थीं, जिनमें एक का नाम था प्रभावती। उस दासी के परिवार के पुरुष सदाचार विहीन थे। सभी मरकर दोष के कारण नरक यातना में पड़ गए, क्योंकि उनके कुल में एक वर्ण संकर उत्पन्न हो गया था। देवी, एक समय वे पितर ध्रुव तीर्थ में आए, जिन पर एक त्रिकालदर्शी ऋषि की दृष्टि पड़ गई। इनमें कुछ दिव्य रूप वाले पितर आकाश गमन की शक्ति से युक्त श्रेष्ठ वाहनों पर चढ़कर आए और अपने वंशजों को आशीर्वाद देकर चले गए। कुछ दूसरे पितृगण जो ध्रुव तीर्थ में आए, उनके श्राद्ध न होने से पेट में झुर्रियां पड़ गई थी, अतः वे अपने पुत्रों को शाप देकर चले गए। त्रिकाला के मुनि ये सब दृश्य देख रहे थे। जब पितृगण चले गए और वे मुनि अकेले आश्रम में रह गए, तो एक सूक्ष्म शरीर वाले पितर ने उनसे कहा, मुने, वर्ण संकर संबंधी दोष के कारण मुझे नरक में स्थान मिला है। मैं सौ वर्षों से आशा रूपी रस्सियों से बंधा प्रतीक्षा करता रहा, पर अब निराश होकर आपके पास आया हूँ। तीनों तापों से अत्यंत घबराकर और विवश होकर मैं आपकी शरण में आया हूँ। जिनके पुत्रों ने पिंडदान और तर्पण किया है, वे पितर तो हष्टपुष्ट होकर आकाश गमन की शक्ति से स्वर्ग में चले गए हैं, किंतु मैं बलहीन व्यक्ति कहीं भी नहीं जा सकता हूँ। जिनकी संतान अपने बाल बच्चों के साथ सदा संपन्न है, वे उनके द्वारा स्वधा से सुपूजित होकर परम गति के अधिकारी होते हैं। हे त्रिकालज्ञ मुनिवर, आपको दिव्य दृष्टि प्राप्त है। उसके प्रभाव से आपने जिन पितरों को स्वर्ग में जाते हुए देखा है, वे सभी आज राजा चंद्रसेन के द्वारा सत्कृत हुए हैं। पितर ने कहा, जो पितरों के लिए श्राद्ध करता है उसका उत्तम फल निश्चित है, किंतु श्राद्ध न करने से विपरीत फल सामने आता है और पितर नरक के भागी हो जाते हैं। इसमें कुछ कारण है, वो भी मैं आपको बताता हूँ, सुने। श्राद्ध संबंधी जो द्रव्य उचित देश, काल और पात्र को नहीं दिया गया, विधि की रक्षा नहीं हुई, साथ में दक्षिणा नहीं दी गई, तो वह प्रत्यवाय का कारण हो जाता है। जो श्राद्ध श्रद्धा के साथ संपन्न नहीं हुआ, जिस पर दुष्ट प्राणी की नजर पड़ गई हो, जिसमें तिल और कुशा का अभाव रहा हो और मंत्र भी नहीं पढ़े गए हों, उस श्राद्ध को असुर ग्रहण कर लेते हैं। प्राचीन समय से ही भगवान वामन ने ऐसे श्राद्ध का अधिकारी बलि को बना रखा है। ऐसे ही दशरथ नंदन भगवान राम के द्वारा अपने गणों के साथ क्रूर रावण जब दिवंगत हो गया, तब उन त्रिभुवन भर्ता श्री राम ने कुछ ऐसे श्राद्धों का फल त्रिजटा को भी दे दिया था। भगवान राम जब भगवती सीता के साथ बैठे थे, तब सीता ने उनसे कहा कि हे प्रभु, त्रिजटा आप में भक्ति रखती थी। सीता जी की बात सुनकर श्री राम भगवान प्रसन्न हो गए। अतः उन परम प्रभु ने उस राक्षसी को ये वरदान दिया कि त्रिजटे, जिस श्राद्ध करने वाले व्यक्ति के घर श्राद्ध की उत्तम हविष पदार्थ आदि सामग्रियां ना हो, विधि और पात्र उचित रहने पर भी अगर श्राद्ध करते समय क्रोध आ गया हो तथा पाक्षिक मासिक श्राद्ध उचित समय पर संपन्न ना हो और दक्षिणा भी ना दी जाए, तो उसका फल मैं तुम्हें देता हूँ। इसी प्रकार एक बार भगवान शंकर ने नागराज वासुकी की भक्ति से प्रसन्न होकर उसे वर देते हुए कहा, नागराज, जिस मनुष्य ने वार्षिक श्राद्ध करने के पहले भगवान श्रीहरि से आज्ञा प्राप्त नहीं की और श्राद्ध क्रिया संपन्न कर ली, यज्ञ के अवसर पर उचित दक्षिणा नहीं दी, देवता और ब्राह्मण के सामने देने की प्रतिज्ञा करके भी उसे पूरा नहीं किया, श्राद्ध में बिना मंत्र पढ़े ही क्रियाएं कर दी, ऐसे यज्ञों और श्राद्धों का संपूर्ण फल मैं तुम्हें अर्पित करता हूँ। मुने, ये सभी बातें पुराणों और इतिहास में वर्णित है। मुने, जिन्हें आपने दयनीय अवस्था में देखा था, उनके श्राद्ध अवैध रूप से ही अनुष्ठित किए हुए हैं, अतः उसका उत्तम फल इन पितरों को प्राप्त नहीं हो पाया। यही कारण है कि ये नंग धड़ंग कालक्षेप कर रहे हैं। इनके पुत्रों ने जो श्राद्ध क्रिया की थी उसमें कमी रह गई थी, इसीलिए पितृगण गाथा गाते हैं कि क्या हमारे कुल में ऐसा कोई व्यक्ति जन्म लेगा जो प्रभूत जल वाली नदियों में त्रप्यध्वम, उदीर्ताम, आयंतुम इत्यादि मंत्रों से हमारा तर्पण और उनके तट पर श्राद्ध करेगा। महाप्राज्ञ, आपने मुझसे जो पूछा था संक्षेप में उसका यही उत्तर है। वसुंधरे, ये सब सुनकर वे ऋषि राजा चंद्रसेन के पास पहुंचे। उन ऋषि को देखकर राजा सिंहासन से उठकर पृथ्वी पर खड़े होकर उनके चरणों में मस्तक झुकाकर कहने लगे, मुनिवर, आप मेरे घर पर पधारे, इससे मैं धन्य और कृतार्थ हो गया। आपके यहाँ आ जाने से मेरा जन्म सफल हो गया। मुने, पाद्य, अर्घ्य, मधुपर्क और गौ, ये सभी वस्तुएं आपकी सेवा में समर्पित हैं। इन्हें आप स्वीकार कीजिए, जिससे मुझे पूर्ण संतोष हो जाए। भगवान वराह कहते हैं, हे देवी वसुंधरे, उस समय राजा चंद्रसेन के दिए हुए अर्घ्य आदि को स्वीकार करके त्रिकाला के मुनि ने तुरंत उन राजा से कहा, राजन, मेरे आने का एक विशेष कारण भी है, आप उसे सुने।
इस पर राजर्षि चंद्रसेन ने उन तपोधन ऋषि से पूछा, हे तपोधन, वह कौन सा कार्य है आप बताने की कृपा कीजिए। मैं हर प्रकार से उस कार्य को करने का प्रयास करूंगा जिससे आपका मनोरथ सिद्ध हो सके। मुनि ने कहा, राजन, आप अपनी पटरानी तथा उनकी दासी को, जिसे लोग प्रभावती कहते हैं, यहाँ बुलाइए। इस पर राजा ने अपनी रानी और दासी को वहां बुलवाया। रानी परम साध्वी थी, वे आकर जमीन पर बैठ गई, पर उस समय उनका शरीर भय और आशंकाओं से कांप रहा था। उन्होंने आते ही विनयपूर्वक ऋषि को प्रणाम किया। उनके बैठ जाने पर मुनि ने कहा, मैंने ध्रुव तीर्थ में जो आश्चर्य की एक बात देखी है उसे आप सभी के सामने कहना चाहता हूँ। वो बात यह है कि आज प्राणियों के पितृगण ध्रुव तीर्थ में उपस्थित हुए थे। श्राद्ध करने में कुशल पुत्रों ने जिनका विधिवत श्राद्ध किया है वे तो तृप्त होकर स्वर्ग को चले गए, किंतु वहीं मुझे एक अत्यंत दुखी पितर मिले। उनका शरीर भूख प्यास से सूख गया है, उनका मुख शुष्क और आंखें बड़ी छोटी हैं। स्वर्ग में जाने की आशा तो दूर, वे पुनः अपवित्र नरक में ही जाने के लिए विवश हैं। उन्हें देखकर मेरे मन में उनके प्रति बहुत दया उमड़ आई। तब मैंने उनसे पूछा कि भाई तुम कौन हो और क्या चाहते हो, मुझे बताने की कृपा करो। तब उन्होंने अपनी सारी स्थिति बताई। उस समय उनकी बात सुनते ही करुणा से मैं विवश हो गया हूँ। महारानी जी, बात ऐसी है, आपकी जो ये दासी है इसकी एक पुत्री है जो विरूपक निधि नाम से प्रसिद्ध है। आप उसे भी इस समय यहाँ बुलाने की कृपा करें। वसुंधरे, इस प्रकार मुनिवर त्रिकालज्ञ की बात सुनकर महाराजा चंद्रसेन की रानी ने उसी क्षण उस दासी पुत्री को बुलाने की आज्ञा दी। उस समय वह मद्यपान करके उन्मत्त हो रही थी। किसी प्रकार राजसेवकों ने उसे संभालकर हाथ से पकड़े हुए वहां लाकर उसे मुनि के सामने उपस्थित कर दिया। मुनि धर्म के पूर्ण ज्ञाता थे। मद के प्रभाव से विक्षिप्त चित्त वाली उस दासी को देखकर उससे पूछा, अरे तुमने पितरों के लिए पिंडदान तथा जल से स्वधा कहकर तर्पण किया है या नहीं? ऐसा लगता है कि तुमने पितरों को मुक्त करने वाली पिंड और तर्पण की विधियां संपन्न नहीं की हैं। वसुधे, इस पर उस दासी ने उन मुनि से कहा कि मैंने ऐसी कोई भी विधि संपन्न नहीं की है। मैं तो ये भी नहीं जानती कि कौन मेरे पितर हैं और उनके लिए कौन सी क्रिया करनी चाहिए। वसुंधरे, फिर तो ऐसी बात कहने वाली उस दासी से उन त्रिकालज्ञ मुनि ने कहा कि आज इस नगर के महाराज, महारानी और यहाँ के निवासी सभी सज्जन पुरुष ध्रुव तीर्थ में पधारें। वहां पितरों के लिए पुत्रों द्वारा किए गए श्राद्ध की महिमा का फल आप लोगों के सामने सुस्पष्ट हो जाएगा। ऐसा सुनकर सभी नगरवासी तथा जिनकी श्राद्ध करने में कौतुकवश भी प्रवृत्ति नहीं थी, जिनका मन बिल्कुल भी नहीं था, वे सभी अधिकारी ब्राह्मण भी ध्रुव तीर्थ में पहुंच गए।
वहां जाने पर सबकी दृष्टि उस संतान द्वारा असत्कृत और अस्त व्यस्त प्राणी पर पड़ी। बेचारे को मच्छर जैसे जीव चारों ओर से घेरे हुए थे। साथ ही वह भूख से भी अत्यंत व्याकुल था। उस समय त्रिकालज्ञ मुनि ने कहा, देखो, ये स्त्रियां तुम्हारी संतानों से उत्पन्न हैं। तुम हष्टपुष्ट हो जाओ, इसीलिए राजा की कृपा से इनका यहाँ आगमन हुआ है। तब वह पितर बोला, ये दासी इस ध्रुव तीर्थ में पहले स्नान करे, फिर वेद में निर्दिष्ट क्रम से तर्पण करे। इसके बाद प्राचीन ऋषियों ने जो विधि बताई है उसके अनुसार ये पिंड दान आदि श्राद्ध कर्म करे। सभी कर्मपात्र चांदी के हों, साथ में वस्त्र और चंदन रहना अनिवार्य है। फिर भक्तिपूर्वक पिंडार्चन करके पितरों की पूजा करे। आप सभी सज्जन यहीं रहें और इसका परिणाम तुरंत ही देख लें। मैं परम सुख से संपन्न हो जाऊंगा। इस विधान से इस संतान के द्वारा मेरा श्राद्ध कराना आप सभी की कृपा पर निर्भर है। वसुंधरे, रानी चंद्रप्रभा अगस्ती की बात सुनकर दासी के द्वारा उस प्राणी का श्राद्ध कराने में तत्पर हो गई। उस श्राद्ध में बहुत सी दक्षिणाएं दी गईं। रेशमी वस्त्र, धूप, कपूर, अगरू, चंदन, तिल और अन्न आदि तरह तरह की वस्तुएं पिंडदान के अवसर पर काम में लाई गईं। फलस्वरूप श्राद्ध और पिंडदान का कार्य समाप्त होते ही वह विकृत दशा वाला अगस्ती ऐसा बन गया मानो कोई देवता हो। उसका शरीर परम तेजोमय हो गया और उसे जो क्षुद्र मच्छर घेरे हुए थे उनकी आकृति में भी वैसा ही परिवर्तन हो गया। अब उनसे घिरा हुआ वह प्राणी ऐसी असीम शोभा पाने लगा मानो यज्ञ में दीक्षित कोई पुरुष अंत में अवभृत स्नान से संपन्न हुआ हो। उस समय स्वर्ग से इतने दिव्य विमान आए कि आकाश ढक गया। तब अगस्ती आदि सभी से बोले, महानुभावों, हम सभी लोग अब भली भांति तृप्त हो गए हैं, इसलिए अब परम धाम में जाते हैं। ध्रुव तीर्थ की ये महिमा मैंने आपके सामने प्रकट कर दी। महामुने, मेरे कहने की बात ही क्या है, आप सबने स्वयं खुद ही इसकी महिमा देख ली। हमारा उद्धार होना बिल्कुल असंभव था, किंतु आपकी कृपा से हमने इस दुस्तर पाप पुंज को भी पार कर लिया। हे वसुंधरे, अब वह अगस्ती नाम का प्राणी मुनिवर त्रिकालज्ञ राजा चंद्रसेन, रानी चंद्रप्रभा, उपस्थित जनता, दासी प्रभावती और उसकी पुत्री को इस प्रकार की बातें सुनाकर तथा आप सभी लोगों का कल्याण हो इस प्रकार कहता हुआ अपने सहचरों के साथ उत्तम विमान पर चढ़कर स्वर्ग के लिए प्रस्थान कर गया। भगवान वराह कहते हैं, भद्रे, इसके बाद महाराज चंद्रसेन उस तीर्थ की महिमा देखकर महर्षि त्रिकालज्ञ को प्रणाम करके अपने नगर को लौट गए। पृथ्वी, मथुरा मंडल के अंतर्गत तीर्थों का महात्म्य मैंने तुम्हें सुनाया। ये तीर्थ ऐसा शक्ति संपन्न है कि जिसका स्मरण करने से भी मनुष्य के पूर्व जन्म के पाप नष्ट हो जाते हैं।
जो पुरुष ब्राह्मणों की सन्निधि में बैठकर इस प्रसंग को पढ़ता है, उसे मानो गए सिर पर अर्थात गया क्षेत्र में जाकर अपने पितरों को उसने तृप्त कर दिया हो। महाभागे, जिसकी व्रत में आस्था ना हो, इस प्रसंग को सुनने में उदासीन हो और भगवान श्रीहरि की पूजा अर्चना से विमुख हो, उसके सामने इसका वर्णन कभी नहीं करना चाहिए। ये प्रसंग तीर्थों में परम तीर्थ, धर्मों में श्रेष्ठ धर्म, ज्ञानों में सर्वोत्कृष्ट ज्ञान और लाभों में उत्तम लाभ है। महाभागे, जिनकी भगवान श्रीहरि में सदा श्रद्धा रहती है और जो पुण्यात्मा पुरुष हैं, उनके सामने ही इसका प्रवचन करना चाहिए। हरे कृष्णा, आज का अध्याय समाप्त हुआ। उम्मीद है हर बार की तरह आज की ये वीडियो भी आपको पसंद आई होगी।